नमस्कार, आप देख रहे हैं Daily World TV, मैं हूं नेहा शुक्ला। पूरे देश में गुरु नानक देव जी का 550वां जन्मदिन बहुत ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस बीच पीटीआई से एक खबर आई है कि अयोध्या के फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि गुरु नानक देव जी ने भी 16वीं शताब्दी में अयोध्या में राम जन्मभूमि का भ्रमण किया था, जिसे राम जन्मभूमि के बारे में एक सबूत माना जा सकता है। अयोध्या विवाद की सुनवाई कर रही पांच जजों की बेंच की अगुवाई कर रहे chief justice of India justice Ranjan Gogoi ने एक जज का हवाला देते हुए फैसले में कहा है कि 1510-11 ईस्वी में गुरु नानक जी ने अयोध्या आकर राम जन्मभूमि के दर्शन किए थे। समाचार एजेंसी पीटीआई के अनुसार फैसले में जस्टिस गोगोई ने कहा है कि बाबरी मस्जिद के निर्माण से पहले गुरु नानक जी का अयोध्या भ्रमण राम जन्मभूमि के बारे में एक सबूत माना जा सकता है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने सिख धर्म के प्राचीन रचनाओं जन्मसाखी को भी गुरु नानक जी के अयोध्या भ्रमण का आधार बनाया है। जज ने ये भी कहा है कि वाल्मीकि रामायण और स्कंद पुराण में भी राम जन्मभूमि का जिक्र है, जिसे खारिज नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि 1528 ईस्वी से पहले ऐसी बहुत सी धार्मिक रचनाएं थीं जिनमें वर्तमान राम जन्मभूमि के बारे में लिखा गया, इसीलिए हिंदुओं की मान्यताएं प्रबल हुई। बता दें कि गुरु नानक जी के 550वें जन्मदिन पर पाकिस्तान के करतारपुर में कॉरिडोर शुरू किया गया है। जिस दिन कॉरिडोर का उद्घाटन हुआ उसी दिन सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या विवाद पर ऐतिहासिक फैसला सुनाया, जिसमें विवादित जमीन भगवान रामलला विराजमान को दी गई।